सब्सक्राइब बटन को दबाएं और नोटिफिकेशन के लिए दिये गए बैल आइकन पर क्लिक करें विसफोटक न्यूज के प्रायो जग है रेट प्रो रियल स्टेट डेवलपर्स उत्तराखंद में के दारनात मंदिर के कपाट इस बार 14 मई को खोले जाएंगे इसके साथ ही बद्रीनात के कपाट 15 मई को सुबह 4 बजे खुलेंगे इस बात की घोषना उत्तराखंद के संस्कृती मंत्री सत्पाल महाराज ने सोमवार को देहरादून में की उन्होंने बताया कि तिहरी के महाराजा ने देश के मौजुदा स्थिती को ध्यान में रखते हुए दोनों ही तीरत स्थानों को खोले जाने के निर्नए की सूचना उनको दी है इससे पहले कपाट खोलने की तिथी महाशिवरात्री, महाशिवरत्री के पावन पर्व पर तै होती थी इस बार भी महाशिवरात्री के दिन ही बोनों तीरत स्थानों के कपाट खोलने की तारीक तै होनी थी गौर्तलब है कि केदारनाथ जी के गदी स्थाल उंकारिश्वर मंदिर उखी मट में केदारनाथ के रावल भी माशन कर शिवलिंग स्थानिय दस्तूरदार और वेट पाठी गणों की मौजूदगी में पंचान गणना के अनुसार मंदिर के कपाट खोले जाने की परमपरा देवपुनी उप्तराखंड में स्थित के दानाथ और बद्रीनाथ धाम लोगों की प्रमुक आस्था का केंद्र है वही हिमालय परवत की गोग में स्थित के दारनाथ मंदिर 12 जोतिर लिगों में सम्मिलत होने के साथ शार धाम और पंच के दार में से भी एक है वही अलग झाल